Hello guys, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है Nisithkumar, आप देख रहे हैं मेरा चैनल Mr sohan Tech. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं ज़्यादा कोई बैकग्राउंड एडिटिंग नहीं करने वाला हूँ, सिंपली अपने अपने रूम में बैठा हुआ हूँ और आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है मेरा, वो टॉपिक है कि VPN क्या होता है और ये आपके लिए कितना ज़रूरी है और ये कैसे काम करता है। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके वीडियो में आप बताइएगा कि हमारी जो वीडियोस हैं वो आपके लिए कितना फ़ायदेमंद हो रही है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जान लेते हैं दोस्तों VPN होता क्या है। तो दोस्तों VPN एक नेटवर्क टेक्नोलॉजी है जो आपके आईपी एड्रेस है, आपकी आइडेंटिटी है वो छुपा कर रखती है और जितनी भी वेबसाइट पर आप विजिट करना चाहते हैं वहाँ पर आप सारा डाटा देख सकते हैं और आपकी आइडेंटिटी भी छुपी रहती है और, और आपके फ़ोन का जो डाटा है उसके हैक होने का भी डर नहीं रहता है। तो दोस्तों VPN होता क्या है और ये काम कैसे करता है आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों VPN किस तरह आपके डाटा को सिक्योर करता है, आपके आईपी एड्रेस को सिक्योर करता है, ये पहले जान लेते हैं। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि जब आप अपने फ़ोन में VPN इंस्टॉल करते हैं और आप किसी वेबसाइट पर विजिट करते हैं तो आप VPN जो होता है वो आपकी जो रिक्वेस्ट होती है वेबसाइट पर जाने के लिए, उस रिक्वेस्ट को वो इनक्रिप्ट करके सीधा आईएसपी के पास भेजता है, जिसे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कहते हैं। दोस्तों वहाँ पर भेजेगा, लेकिन वहाँ पर जाने के बाद उनको नहीं पता चल पाएगा कि ये जो रिक्वेस्ट आई है कहाँ से आई है, क्योंकि दोस्तों VPN जो है आपकी आइडेंटिटी, आपके आईपी एड्रेस और जितना भी आपका डाटा होता है उसको वहाँ पर नहीं दिखाता है। और उसके बाद जब उस वेबसाइट पर जो रिक्वेस्ट होती है, वो डाटा वगैरह होता है, जो जानकारी आप लेना चाहते हैं वो सीधा VPN के जरिए सिक्योर टनल, VPN के सिक्योर टनल के जरिए आपके फ़ोन में दोबारा डिक्रिप्ट होकर आ जाता है, जिससे आप किसी भी वेबसाइट के डाटा को पढ़ सकते हैं, वहां से जानकारी हासिल करते हैं और आपकी जो पहचान होती है वो भी छुपी रहती है और किसी को नहीं पता चल पाता कि आप कहाँ पर हैं या कहाँ के रहने वाले हैं या फिर आपका नाम क्या है, आपके फ़ोन का नाम क्या है, कुछ भी नहीं पता चलता है। दोस्तों VPN का आपके लिए बहुत फ़ायदा हो सकता है। और हाँ, इससे आप एक काम भी कर सकते हैं, जो वेबसाइट आपके कंट्री में बैन हो चुकी है आप उनको भी खोलकर देख सकते हैं, जो यहाँ पर प्रतिबंधित कर दी गई हैं उनको भी देख सकते हैं। लेकिन मैं दोस्तों आपको सलाह देना चाहूँगा कि आप कभी भी VPN का यूज़ करके ऐसी वेबसाइटों पर ना जाएँ दोस्तों, क्योंकि ये हमारे जो भारत सरकार है उनके नियमों के खिलाफ है। दोस्तों अपने भारत सरकार के नियमों को ना तोड़ें, हो सके तो जो हमारे इंडिया में यूज होने वाली वेबसाइट हैं उन पर ही जाएं और जो वेबसाइट या ऐप्स बैन कर दी गई हैं आप VPN सर्वर का यूज़ करके उन पर ना जाएं दोस्तों, इससे आपको परेशानी हो सकती है आगे। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको पता चल गया है कि VPN क्या होता है और ये कैसे काम करता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए टाटा।